नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। आज का डेट है 17th of August 2022 and daily के Current Affairs के हमारे source as usual Assam Tribune and different other national dailies होने वाले हैं, जिसका pdf का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन सेशन में लगा दिया जाएगा, आप वहां से डायरेक्टली जाके डाउनलोड भी कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले यहाँ पे न्यूज़ देख लेते हैं, Assam Tribune से लिया गया रिगार्डिंग विद्यार्थ, विद्यारथ, इनफैक्ट not विद्यार्थ, विद्यारथ। यह है schools on wheels. Now schools on wheels क्या समझ रहे हो? देखो, देख पा रहे हो आसामीज में लिखा हुआ ना विद्यारथ। ये क्या है, एक बस है, राइट, और इसके भीतर में ही क्लासेस चलेंगे, काइंड ऑफ। Now classes चलेंगे, क्या बोल रहा हूं मैं ये देखो, जैसे कि बोला जा रहा है विद्यारथ के अलोंग एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड किया जाएगा टू वैसे बच्चे जो कि economically challenge section of society से you know belong करते हैं, जिनके पास पैसे बिल्कुल नहीं होते हैं। नाउ इससे होगा क्या, देखो टेक्निकली तो सब बच्चों के लिए ही सरकारी स्कूल्स है, राइट, बट बहुत समय क्या होता है ना, बच्चे स्कूल्स में पढ़ना नहीं चाहते हैं, पेरेंट्स डालते ही नहीं है बच्चों को स्कूल्स में, राइट। तो अब क्या हो गया यहां पर दैट अभी जो बच्चों को डाला जाएगा तो इससे एक्सेस मिलेगा उनको to the unprivileged children to elementary education. मतलब वैसे बच्चे जो क्या बिल्कुल पहले एक्सेस ही नहीं कर पा रहे थे एडुकेशन को, उनको डायरेक्ट एडुकेशन मिलेगा पहले दस महीने के लिए। अब जब दस महीने के लिए जब उनको चस्का लग जाएगा ना एडुकेशन का, उसके बाद वो लोग को फॉर्मल कन्वेंशनल एजुकेशन सिस्टम से इंक्लूड कर लिया जाएगा, जिसमें से उनको इनरोल किया जाएगा टू the सरकारी स्कूल्स नियर बाई, ठीक है। अब इस प्रोविजंस के अंडर बहुत कुछ फैसिलिटीज भी प्रोवाइड की जाएंगी, जैसे सरकारी स्कूल्स में नहीं होते हैं फ्री मिड डे मील्स, यहां पर भी mid day meals free provide किया जाएगा, यूनिफॉर्म प्रोवाइड किया जाएगा, टेक्स्ट बुक्स प्रोवाइड किए जाएंगे बच्चों को, ठीक है। सो इससे it will bring our children who were hitherto remained outside the ambit of formal education. वैसे बच्चे जो कि अभी तक बिल्कुल ही फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम से अलूफ थे, उन बच्चों को फिर से इंक्लूड किया जाएगा फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम में। नेक्स्ट न्यूज था Assam Tribune का, जिसमें बोला जा रहा था दस हजार करोड़ रुपया का एक स्कीम आ रहा है, जिसके तहत हायर और हायर सेकेंडरी जो स्कूल्स है ना दोस्तों, उसको रिवैम्प किया जाएगा, उनके इंफ्रास्ट्रक्चर्स को प्रॉपर अच्छे तरीके से मनाए जाएंगे, ठीक है। तो कहा जा रहा है it will enable imparting modern education to these institutions. In institutions में मॉडर्न एजुकेशंस को प्रोवाइड करवा दिया जाएगा विथ this scheme, जिसमें you know दस हजार करोड़ रुपया इन्वेस्ट की जाएगी असम गवर्नमेंट के द्वारा।
नेक्स्ट दोस्तों स्पोर्ट्स सेक्शन से था दुरंत कप के रिलेटेड। वैसे आपको जान के रखना चाहिए दुरंत कप जो है ना एशिया का ओल्डेस्ट फुटबॉल टूर्नामेंट है। नाउ अभी ये स्पेसिफिकली न्यूज इसलिए है ना क्योंकि इसको Guwahati में खेला जाएगा, ठीक है। सो इसीलिए ये काफी ज्यादा न्यूज था दुरंत कप के बारे में, आपको जान के रखना है क्या होता है दुरंत कप, ठीक है। Next, uh, next basically world population prospect 2022 का रिपोर्ट जो पहले रिलीज हुआ था ना, ये आर्टिकल उसी का एनालिसिस प्रोवाइड करता है, ठीक है। इस आर्टिकल में भी बोला जाता है that India जो है डेमोग्राफिक ट्रांजिशन का थर्ड स्टेज में इंटर कर चुका है। देखो बहुत सारे स्टेजेस होते हैं डेमोग्राफिक ट्रांजिशन के, stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, stage 5। Stage 1 में क्या होता है, बर्थ रेट ज्यादा है, डेथ रेट ज्यादा है, समझ रहे हो बात? तो दोनों देखो, दोनों चीज है, बर्थ रेट ज्यादा है, डेथ रेट ज्यादा है। स्टेज 2 में क्या होता है, बर्थ रेट तो ज्यादा है बट डेथ रेट धीरे धीरे घटता है। क्यों? क्योंकि मेडिकल फैसिलिटीज आना स्टार्ट हो जाती है। स्टेज 3 में क्या होता है, डेथ रेट तो घटता ही है, साथ साथ बर्थ रेट भी घटना स्टार्ट होता है, जो क्या अभी फेज इंडिया में ओवरऑल अगर देख लीजिएगा स्टेज 3 में है। समझ रहे हो बात? नाउ कहा जा रहा है इंडिया में स्टेज 3 में हम लोग इसलिए देख रहे हैं ना क्योंकि मोर्टालिटी अगर देख लोगे वो तो घट ही रहा है, अनडाउटेडली मोर्टालिटी घट रहा है, बट साथ ही साथ फर्टिलिटी भी जो है ये भी डिक्लाइन हो रहा है। In fact its population growth is further expected to fall by 1% by the year 2025। जी हाँ, 2025 तक जो है ना पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो है और भी 1% ज्यादा फॉल होना जाने की संभावना है। इनफैक्ट इस डेमोग्राफिक ट्रांजिशन से कुछ कुछ अपॉर्चुनिटीज तो मिलती ही है, बट कुछ कुछ चैलेंजेस भी हैं। जैसे, जैसे बोला जा रहा है बहुत सारे ऐसे स्टेट्स हैं which have not achieved a low total fertility rate, जैसे बिहार, जैसे यूपी। नाउ क्यों, ये रीजन क्या है दैट ये टोटल फर्टिलिटी रेट नहीं अचीव कर पा रहा है प्रॉपर जो लेवल में होना चाहिए? क्योंकि वहां के लोग इलिटरेट बहुत ज्यादा है, इलिटरेसी ज्यादा है, राइट। चाइल्ड मैरिज बहुत ज्यादा होता है, लो कॉन्ट्रासेप्टिव यूजेजेस होता है, इससे फर्टिलिटी रेट उस रीजन की बहुत ज्यादा है। मेल डोमिनेंट सेक्स रेशियो, आप कहीं पर का भी सेक्स रेशियो उठा के देख लीजिए, ज्यादातर आपको देखने को मिलेगा that females कम है, मेल्स ज्यादा है। तो ये क्या हुआ, स्क्यूड सेक्स रेशियो है ना, which is in the favour of, uh, uh, males, not in the favour of females. ऐसा सेक्स रेशियो होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, मैरिज स्क्वीज। बहुत जगह तो ऐसे है ना जहां पे गर्ल्स नहीं मिलती है मैरिज करने के लिए, इससे क्या होता है ना, ब्राइड्स को परचेज किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, ऐसा भी सिचुएशन हो रहा है। हरियाणा में आप चले जाइए, ये वाला सिचुएशन देखने को हमें मिल रहा है। एल्डरी पॉपुलेशन कहा जा रहा है it is now increasing and it is expected to be 12% by the year 2050।
जो कि अभी 9% है ना, 2050 तक ये बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाने वाला है एल्डरली पॉपुलेशन। तो ये सब कुछ कुछ कंसर्न्स है, तो सजेशंस दिया जा रहा है जरूर कुछ ऑथर के द्वारा। एक तो बोला जा रहा है दैट सेक्स रेशियो को प्रायोरिटाइज तरीके से यू नो इंप्रूवमेंट करना ही पड़ेगा हमें डिफरेंट अदर रीजन में। साथ ही साथ इंश्योर करना पड़ेगा दैट वुमेन्स का जो स्टेटस है हमारे सोसाइटी में वो भी इंप्रूव हो, उनका क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव हो। एल्डरली लोगों के लिए भी हमें इन्वेस्टमेंट ज़्यादा से ज़्यादा करना पड़ेगा और मेक श्योर करना पड़ेगा ह्यूमन कैपिटल के ऊपर इन्वेस्ट करे, और जो सोशल सर्विसेज है जैसे एजुकेशन, जैसे हेल्थ केयर सर्विसेज, उसको एक्सटेंसिवली इन लोगों तक पहुंचाया जा सके। Next, India European Union ties. कहा जा रहा है while India celebrates its 75th year of independence, it also celebrates 60 years of diplomatic relationship with European Union. European Union के साथ हमारे टाइज को बारे में इसमें थोड़ा सिग्निफिकेंस दिया गया, जिसमें बोला गया है दैट अगर सिग्निफिकेंट माइलस्टोन्स देखिएगा इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच के रिलेशंस का, तो 1960s में India was one of the first to establish relation with European Union Community. In fact cooperation 1994 में हम लोगों ने कॉपरेशन एग्रीमेंट साइन किया था, जिसने यू नो डिफाइन किया था दैट इंडिया यूरोपियन यूनियन के बीच में रिलेशनशिप कैसा होने वाला है। फर्स्ट इंडिया ईयू समिट 2000 में हुआ था, जिसने मार्क किया था एक watershed in the evolution of relationship. बाद में तो 2004 में स्ट्रैटेजिक रिलेशनशिप साइन हुआ, उसके बाद जॉइंट एक्शन प्लान साइन हुआ 2005 में, जिससे इनहांस किया जाए गया दोनों देशों, दोनों रीजन के बीच में, दैट इज इंडिया देश और economic union that is European Union as a region हम बोल सकते हैं, दोनों के बीच में इनहांस किया गया ट्रेड और इन्वेस्टमेंट, जिससे दोनों के लोग भी आपस में आजू बाजू आए, कल्चर्स भी कहीं ना कहीं आपस में बटा, राइट। फिफ्टींथ इंडिया ईयू समिट 2020 में कंडक्ट किया गया था, जिसने हाईलाइट किया एंगेजमेंट अक्रॉस वेरियस एरियाज, जैसे फॉरेन पॉलिसी, जैसे security cooperation, trade and economy, sustainable modern modernisation partnership, global governance, people to people relations. तो हर एक एस्पेक्ट के ऊपर बेसिकली हाईलाइट दिया गया था। कुछ कुछ एरियाज ऑफ कॉपरेशन है इंडिया एंड ईयू के बीच में, जैसे बायलैटरल ट्रेड। बायलैटरल ट्रेड अगर देख लीजिएगा, दोनों देशों के बीच में सरपास हुआ है of the 116 billion dollar in the year between the year 2021-22. In fact, EU जो है ना, इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है यूएस के बाद। समझना पड़ेगा, ट्रेड मतलब क्या होता है, दैट गुड्स एंड सर्विस का आदान प्रदान। तो हम सबसे ज्यादा गुड्स एंड सर्विस का आदान प्रदान यूएसए के साथ करते हैं, उसके बाद हम ईयू के साथ करते हैं। Avenues for collaboration, for example कहा जा रहा है ग्रीन स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो है ना इंडिया और डेनमार्क के बीच में, ये एम करता है to address the climate change, biodiversity loss and pollution. India Nordic summit focus करता है ऑन ग्रीन टेक्नोलॉजीज। तो देखो ये सब अलग अलग एवेन्यूज में हम लोग कोलाबोरेट कर रहे हैं। यही क्यों डिफेंस कोऑपरेशन में, डिफेंस कोऑपरेशन की जब भी हम बात करें ईयू के साथ, तो क्या हम आपके दिमाग में सबसे पहले रफाल जेट्स नहीं आते हैं?
एब्सोल्युटली, बिल्कुल। इनफैक्ट ईयू के बहुत सारे देशों के साथ हम लोग joint military and naval exercise carry out करते हैं। हमारा दोनों का एम यही है that free, open और इंक्लूसिव इंडो पैसिफिक होना चाहिए। तो हर एक अरीना में तो हम लोग एक साथ ही आ रहे हैं भाई। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के रिलेटेड देखो, इंडिया और यूए अनडाउटेडली टॉक्स जो है 2007 को ही लॉन्च किए गए थे regarding BTIA, that is broad based trade and investment agreement, ठीक है। तो इसको अभी तक मटेरियलाइज होने में टाइम जरूर लग रहा है, but yes it will happen of course, but there are few challenges. जैसे दोनों देशों के, that is India and U के बीच में कुछ कुछ ऐसे रीजंस हैं जहां पर ओपिनियन हमारे बिल्कुल ही अलग अलग हैं, हमारे इंटरेस्ट बिल्कुल ही डाइवर्ज कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल अभी जो रशिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा है, तो उसमें रशिया इंटरवेंशन कर रहा है in you know Ukraine undoubtedly. तो देखो इंडिया ओपनली रशिया को कंडेम नहीं करना चाहता है, जो क्या यूरोपियन यूनियन कर रहे हैं। अब उसके पीछे भी हमारा रीजन है यार। पास्ट में अगर हमारी हिस्ट्री देख लोगे तो रशिया ने हमारे इस इस टाइम में मदद किया है ना, जब कोई दुनिया के सामने नहीं था। तो अभी जब उनको हमारा मदद चाहिए तो हम लोग नहीं करेंगे, ऐसा हो सकता है क्या? नहीं ना। तो वही चीज हो रहा है, डबल स्टैंडर्ड्स हमें देखने को मिल रहा है on gas imports from Russia. Rise in China, जी हाँ, अब यहां पे क्या हो रहा है that European union हमें तो बोल रहा है दैट अरे आप you know वहां से गैस परचेज कर रहे हो तो आप इनडायरेक्टली रशिया को फंड कर रहे हो। अरे हम रशिया को फंड कर रहे हैं, आप क्या उधर से रशिया को फंड नहीं कर रहे हो? आप क्या गैस नहीं परचेज कर रहे हो? हमसे तो ज्यादा आप गैस परचेज कर रहे हो और आप हमें शिक्षा दे रहे हो दैट हमें नहीं परचेज करना चाहिए। Next is rise in China. There is also ambiguity on the EU strategy in tackling the rise of China. क्योंकि देखो जब गलवान क्लैश हुआ था तब तो यूरोपियन यूनियन बिल्कुल म्यूट था, आपने तो तब कुछ भी नहीं बोला, और आप एक्सपेक्ट कर रहे हो हम जो कि हमारा ऑल वेदर, मतलब दुनिया का सब कोई हमें छोड़ दे बट रशिया हमारा साथ देगा, उस सिचुएशन में आप हमें से हमसे एक्सपेक्ट कर रहे हो दैट हम अभी रशिया को बैकस्टैप करें, ऐसा कभी हो सकता है क्या? समझना पड़ेगा चीजों को, ठीक है। नेक्स्ट, श्री औरबिंदो घोष के बारे में था। 150th birth anniversary of Shri Aurobindo Ghosh basically central government celebrate कर रही है, इसीलिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने uh, कुछ स्पिरिचुअल प्रोग्राम्स लॉन्च किए थे between August 15 to August August 12 to August 15 across 75 prisons of India. Shri Aurobindo के बारे में डिस्कस करते हैं प्रॉपरली। मैं डिस्कस, अब एक एक चीज ना आप ध्यान से सुनिए, पहले तो मैं ये भी ये बता देता हूं ना, रीजन भी है उसका क्यों मैं ध्यान से सुनने के लिए बोल रहा हूं, क्योंकि पास्ट में पर्सनालिटीज के ऊपर डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछा गया है, वैसे पर्सनालिटीज जो कि हमारे फ्रीडम स्ट्रगल्स में डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली इन्वॉल्व थे। श्री औरबिंदो भी उसमें एक है। औरबिंदो घोष इनका नाम था, जिनकी जो बॉर्न हुए थे वो कलकत्ता में इन द फिफ्टींथ अगस्त 1872। ये एक योगी थे, फिलोसोफर थे, पोएट थे, एक इंडियन नेशनलिस्ट थे।
जिन्होंने दुनिया को बतलाया that actually में डिवाइन लाइफ को कैसे जीते हैं, कैसे you know धीरे धीरे स्पिरिचुअल इवोल्यूशन होता है, राइट। वो चीज इन्होंने बेसिकली दिखाई भी, चलो डिस्कस करते हैं। इनकी मृत्यु फिफ्थ दिसंबर 1950 में पौंडीचेरी में हुई थी, राइट। नाउ एजुकेशन की अगर बात करें, इनकी एजुकेशन दार्जिलिंग के क्रिश्चियन कॉन्वेंट स्कूल में हुई थी। ये इंटर हुए थे यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज, जहां पर इन्होंने he became proficient in two classical as well as several modern European language. 1892 में he has held various administrative posts in Baroda and Calcutta. In fact, he began to study of yoga and Indian, uh, language, including classical Sanskrit. Indian Revolutionary Movement की अगर बात करें, from 1902 to 1910, he took part in struggle to free India from the British rule. In fact, he attended Congress session. और सेम टाइम में इन्होंने हेल्प किया था in establishing the Anushilan Samiti as well, जिसके कारण इनके इतने ज्यादा पॉलिटिकल एक्टिविटीज थे ना, मतलब you know देखो, क्योंकि ये डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली पॉलिटिकल एक्टिविटीज से इंक्लूडेड थे, इसीलिए इनको जेल भी जाना पड़ा था। इनफैक्ट 1908 की अगर बात करें तो अलीपुर जो बॉम्ब केस हुआ था उसमें इनको जेल जाना पड़ा था। दो साल बाद ये जो चले गए थे फ्रेंच कॉलोनी ऑफ पुडुचेरी में, जहां पर इन्होंने डेवलप किया था internal yoga with an aim to fulfil and spiritual transform his the life on the earth. In fact अगर आप पुडुचेरी जाइएगा तो वहां पे आपको श्री औरबिंदो आश्रम भी देखने को मिलेगा। बहुत बहुत अलग ही आश्रम है वो, आप जाइएगा ना तो उसके देखिएगा, मतलब वो ऐसा जगह है ना जहां पर हर जगह से लोग आते हैं एंड वहां पे हर प्रोफेशन के लोग रहते हैं, एक डॉक्टर, एक स्वीपर, सब कोई, बट सबको सेम सैलरी मिलता है, है ना। ऐसा नहीं डॉक्टर को ज्यादा स्वीपर को कम, नहीं, सब कोई सेम, सबका किसी का कुछ लैंड अपना नहीं होता, you know, सब कोई मिल बांट के रहता है, मतलब अलग ही वो दुनिया है, वो दुनिया ही अलग है टेक्निकली ये। जी हाँ, स्पिरिचुअलिटी की अगर बात करें, in Puducherry he founded a community of spiritual seekers, जिसके कारण औरबिंदो आश्रम इन्होंने बनाया था। इसी औरबिंदो आश्रम के बारे में तो बा-, बात किया मैंने अभी, है ना। He believed that basic principles of matters, life and mind would be succeeded through terrestrial evolution of principles of super mind. चलो इतने थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो गया, चलो मत देखो। टीचिंग्स की अगर बात करें, उन्होंने प्रोपाउंड किया था philosophy of divine life on earth through spiritual evolution. Literary कुछ कुछ वर्क्स थे इनके, जैसे ये खुद जर्नलिस्ट थे, इन्होंने बहुत सारे, अ, न्यूज़पेपर्स के एडिटर बने थे, जैसे Vande Mataram. In fact he was also journalist and his first philosophical magazine जो था ना 1940 में पब्लिश हुआ था, जिसका नाम था आर्या।
बहुत सारे उनके राइटिंग्स में कुछ कुछ राइटिंग्स जैसे हैं, जैसे the life divine, the synthesis of yoga and Savitri, ये सब कुछ कुछ उनके राइट मास्टरपीस है। अब देखो 2018 में क्लियरली ये क्वेश्चन आया था, he wrote biographies of Mazzini, Garibaldi, Shivaji and Shri Krishna, stayed in America for some time and was also elected to the Central Assembly. He was कौन? अरबिंदो घोष, बिपिन चंद्रपाल, लाला लाजपत राय या फिर मोतीलाल नेहरू। देख रहे हो, तो मैं यही बोल रहा हूं दैट उनके बारे में आपको डिटेल्स दे दी जाएगी और उनके बारे में सिंपली पूछा जाएगा दैट ये कौन है, तो आपको बतलाना पड़ेगा। तो इसीलिए हम लोगों ने ये सब डिस्कस किया। Next, postal index number, pin, pin code होता है ना, बहुत जनों का होता है 855107, तो इस टाइप से पिन कोड होता है ना, अलग अलग पिन कोड होते हैं, ठीक है। अगस्त 15 1972 में pin code that is postal index number को इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया में, ठीक है। देखो कब, 1972। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट बोल रही थी, देखो भाई हमारे वहां पर अराउंड 23,000 से भी ज्यादा पोस्ट ऑफिस है। बहुत सारे ऐसे जगह है ना जिनका नाम सेम है, मतलब अब नाम अगर सिमिलर नेम हुआ, सिमिलर राइटिंग है, सोचो एक जगह का नाम है you know Aurangabad, दूसरे जगह का नाम भी औरंगाबाद, बिहार में भी एक औरंगाबाद आता है, महाराष्ट्र में भी औरंगाबाद आता है, पता है ना। तो एकदम सेम राइटिंग, एकदम सेम स्पेलिंग है। अब बताओ कंफ्यूज हो जाता है दैट मेल अगर चिट्ठी भेजूंगा तो कहां पे जाएगा, कौन वाला औरंगाबाद में जाएगा, बिहार वाले में या महाराष्ट्र वाले में, ठीक है। इसीलिए यही सब प्रॉब्लम को देखते हुए पिन नंबर लाया गया, जिससे बिहार वाले औरंगाबाद का पिन कोड अलग रहेगा, महाराष्ट्र वाले औरंगाबाद का पिन कोड अलग रहेगा। समझ रहे हो बात, है ना। Now how does the pin code work? 6 digit का होता है, ये हमें सबको पता है। पहला जो नंबर होता है ना, जैसे मैंने बोला 855107, तो इसमें क्या है 8, तो वो इंडिकेट करता है पोस्टल रीजन, वो नॉर्थ में लाई करता है, ईस्ट वेस्ट साउथ या कहां पर। एक होता है 9 से भी स्टार्ट होता है, है ना, तो 9 जहां आ गया तो वो सिग्निफाई करता है आर्मी पोस्टल सर्विस, ठीक है। चलो next, second number denote sub region, ये वाला, ये वाला डिनोट करता है सब रीजन, और थर्ड जो है रिप्रेजेंट करता है डिस्ट्रिक्ट, किस डिस्ट्रिक्ट में लाई कर रहा है, है ना। नाउ रिमेनिंग नंबर जो है वो नैरो करता है ज्योग्राफी को और भी ज्यादा, है ना। जैसे 107 है तो सोचो ये 5 वाला रीजन है, तो उसमें 107 ये वाला रीजन हुआ, 108 ये वाला रीजन हुआ, समझ रहे हो बात। तो मतलब मैं जस्ट समझाने की कोशिश कर रहा था दैट ऐसे एक्चुअली में कैसे पार्टीशन किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नवरोज फेस्टिवल, पारसीज का न्यू ईयर, 16 अगस्त को सेलिब्रेट किया जाता है। इसी के रिलेटेड हम लोग थोड़ा इसके बारे में देखते हैं। नवरोज नाम से क्या पता चलता है? देखो दो चीज है, नव रोज, नव मतलब न्यू, रोज मतलब day, new day Persian language में इसको बोला जाता है नवरोज।
ऐसे तो इसको अगर ग्लोबली देखोगे ईरानियन कैलेंडर के हिसाब से, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ईरानियन कैलेंडर के हिसाब से ग्लोबली इसको मार्च में सेलिब्रेट किया जाता है, बट इंडिया में जो है ना 200 दिन बाद इसको सेलिब्रेट किया जाता है, मंथ ऑफ अगस्त। क्यों? क्योंकि पारसीज जो है ना यहां पर इंडिया में जो रहते हैं वो शहनशाही कैलेंडर को फॉलो करते हैं, जिसमें लीप ईयर को काउंट ही नहीं किया जाता है। और आपको पता होना चाहिए दैट शहनशाही जो कैलेंडर है इसको बनाया गया था पर्शियन किंग जमशेद के द्वारा। एंड नवरोज इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना दैट ये यूनेस्को के intangible cultural heritage of humanity of India में भी इंक्लूडेड है। जोरोस जोरोस्ट्रेनियानिज्म, ठीक है, तो ये है क्या? ये फेथ है बेसिकली। ये one of the earliest monotheistic faith है जिसमें एक ही भगवान को माना जाता है, है ना। इसको क्रिएट किया गया था over 3500 years ago in ancient Iran. किनके द्वारा? प्रॉफिट ज़राथुस्त्रा के द्वारा, ठीक है। It was the official religion of Persia. जी हाँ, इतना बीसी तक तो पर्शिया का ऑफिशियल रिलीजन ही था जब तक इम, इम, इस्लाम इमर्ज नहीं हुआ वहां पर। जैसे इस्लाम आया ना तो बहुत सारे ऐसे जोरोस्ट्रेनियंस थे जो क्या इंडिया में आ गए, बहुत सारे पाकिस्तान में चले गए, तो इसीलिए उनको पारसी बोला जाता है, ठीक है। India has one of the largest single groups of Parsis in India. जी हाँ, इनफैक्ट वर्ल्ड पॉपुलेशन अगर देख लीजिएगा वो 2.6 मिलियन ज़ोरोस्ट्रियंस है, and in India only Parsis are one of the notified minority communities as well. तो ये कुछ कुछ फैक्ट्स है जो कि हमें जानने पड़ेंगे। अदर न्यू ईयर जैसे हिंदूज का देख लीजिए, हिंदूज का होता है चैत्र शुक्ल परिपाद, युगाड़ी में गुड़ी पड़वा बोला जाता है इसको, है ना। कश्मीर में इसको नवरेह बोला जाता है। नेक्स्ट इज मणिपुर के मीतीज जो है साजीबू चैरोबा के नाम से इसको सेलिब्रेट करते हैं। सिंधीज इसको चेटीचांद के नाम से सेलिब्रेट करते हैं। सिक्किमीज मतलब सिक्किम जो के जो लोग हैं उनका न्यू ईयर लोसोंग के नाम से बोला जाता है, ठीक है। सो ये कुछ कुछ है ध्यान रखने के लिए। नेक्स्ट, बाल आधार इनिशिएटिव। जैसे आपका आधार कार्ड है, मेरा आधार कार्ड है ना, वैसे जो पांच साल के बच्चों के जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना पांच साल के नीचे, उनका भी एक आधार बनाया जाता है। पता है वो कौन सा आधार है? उन्हीं को तो कहा जाता है बाल आधार, which is a precursor to standard Aadhaar. अब जब ये बड़े होंगे उसके बाद आधार इनका बनेगा। बट ये जो बाल आधार होता है ना, ये ब्लू कलर का होता है जो कि चिल्ड्रन को दिया जाता है। अब इससे बेनिफिट क्या होता है? दैट हाँ, जो बच्चों को भी जो बेनिफिट मिलना चाहिए वो इस आधार के थ्रू मिल जाएगा जरूर, ठीक है। अब देखो नॉर्मल जैसे हमारे में क्या होता है, फिंगरप्रिंट, आइरिस का स्कैन सब कुछ लिया जाता है, है ना। इनका उतना नहीं होता, इनका सिर्फ बच्चा का सिर्फ फोटो लिया जाता है शक्ल का, ठीक है। अच्छा, बायोमेट्रिक किसका लिया जाता है? बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन पेरेंट्स का होता है, बच्चे का नहीं होता, क्योंकि बच्चे का अभी अंगुली छोटा छोटा है यार, बाद में बड़ा होगा, फिंगरप्रिंट चेंज हो, हो जाएगा, समझ रहे हो। तो ये सब चीज है।
हाँ, बच्चे का कुछ कुछ चीज़ें जरूर लिया जाता है, जैसे बर्थ सर्टिफिकेट है ना, proof of relationship status with the guardian, तो ये सब कुछ कुछ एस्पेक्ट्स है जहां पर देखे जाते हैं, अदरवाइज नहीं। UIDAI क्या है? एक स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है जिसको एस्टेब्लिश किया गया था दो हज़-, अ, 2016 को, जिसका पेरेंट बॉडी कौन है? Ministry of electronics and information technology. Mandate क्या है भैया? मैंडेट है दैट ये 12 डिजिट का जो UIDAI, that is unique identification, जो ये नंबर है ना in the form of Aadhaar, वो हर एक लोगो ऑफ इंडिया, मतलब हर एक ब-, अ, इंसान को देना पड़ेगा, ठीक है, जो भी आधार कार्ड बना रहे हैं, ठीक है। अभी तक कहा जाता है 99% ऑफ the adult population के पास ऑलरेडी आधार पहुंच चुका है। <laughs> नीचे, नीचे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल लिखिए, लिखिएगा दैट क्या अभी तक आप लोगों को आधार मिल गया <laughs> या फिर अभी तक नहीं लिया है। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। Fundamental duties, chief justice of India ने बोला है दैट फंडामेंटल ड्यूटीज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है अगर हमें सोशली ट्रांसफॉर्म होना है तो। देखो, एक होता है फंडामेंटल राइट जो क्या आपका कानूनन अधिकार है, जैसे अगर सोचो कहीं पर आपको इक्वालिटी नहीं दिख रहा है, कहीं पर आपको you know caste creed के नाम पर अलग थलग किया जा रहा है, सोचो कोई पब्लिक प्लेस में अगर आपको घुसने नहीं दिया जा रहा है, तो वो बिल्कुल गलत है कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से। समझ रहे हो बात? तो फंडामेंटल ड्यूटीज क्या है? देखो ये तो वो तो हो गया फंडामेंटल राइट, दैट वो सब चीजें अगर आपका हनन हो रहा है राइट्स, तो आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो। एक होता है फंडामेंटल ड्यूटीज, मतलब आपको भी, आपका भी तो कुछ ड्यूटी है ना सरकार के प्रति, आपका भी कुछ ड्यूटी है अपने देश के प्रति, है ना, वो ड्यूटीज आपको निभाने पड़ेंगे, राइट। तो ये जो फंडामेंटल ड्यूटी का कॉन्सेप्ट है ये इंस्पायर हुआ है by the constitution of Russia and इसको इनकॉर्पोरेट किया गया था part 4 section A of the constitution of India by the 42nd amendment act of 1976। और किसके रिकमेंडेशन के बाद? स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद। पहले तो ये 10 थे, बट बाद में धीरे धीरे बहुत ज्यादा एड अप किया गया था इसको, जिससे इनके संख्या ओवरऑल बढ़ा। ऑल द ड्यूटीज जिसको लिस्ट किया गया था आर्टिकल 51 सब क्लॉज ए के अंडर, ठीक है, ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, वो भी इसमें आते हैं। However, like directive principles, duties are non justiciable in nature, ठीक है। तो ये तो खैर ये सब तो बेसिक बेसिक एस्पेक्ट है जो कि आप, अ, पॉलिटी वाले बुक में ही पढ़ लेते होंगे। लक्ष्मीकांत में इस पे भी डिलिबरेटली लिखा हुआ है। तो मैं तो आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा that please यार एक बार जाकर लक्ष्मीकांत का वो फंडामेंटल ड्यूटीज पढ़ लो properly. Next, Nagorno Karabakh region. अब ये रीजन है कहां पर? देखो यहां पर ये है मेडिटेरेनियन सी, ये है अरेबियन पेनिनसुला, ठीक है, यहां पर देखो ब्लैक सी है, ये वाला कैस्पियन सी है। कैस्पियन सी के वेस्टर्न पार्ट में देखो इसी का जूम किया गया है, आपको यहां पर दिख रहा है, ठीक है, उसका फर्दर जूम यहां पर आपको दिख रहा है। ये है अजरबैजान, ये है अर्मेनिया, ठीक है। अब देखो अजरबैजान का कलर देखो और अर्मेनिया में एक आस्पेक्ट, एक जगह है, ये वाला कलर देखो, तो ये वाला जो पार्ट है ना अजरबैजान का ही है। सिमिलरली अर्मेनिया यहां पर है ना, अर्मेनिया, तो ये वाला लाल कलर जो है ना, लाल कलर में जो लोग रहते हैं वो अर्मेनियंस है। तो अर्मेनिया क्लेम करता है ये रीजन उनका है, समझ लो बात। यार देखो कितना कॉम्प्लेक्स है, बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है भाई इनका ज्योग्राफी। अच्छे से देखते हैं, देखो फिर से बोल रहा हूं, ये अजरबैजान है, ये अर्मेनिया है। अब देखो अजरबैजान तो यहां पे आके खत्म हो जा रहा है, ये पूरा अर्मेनिया है। अब यहां पे और एक अजरबैजान आप देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो। ये अब सवाल होता है यहां से अजरबैजान, यहां से ये लोग यहां कैसे आते होंगे? तो एक रूट है जिसको कहते हैं मेगरी कॉरिडोर, देख रहे हो मेगरी कॉरिडोर, देखो यहां से पहाड़ों का रास्ता है, इधर से घूम घूम कर आते हैं, ये अजरबैजान वाला रूट, समझ रहे हो। अब देखना, ध्यान से देखना, ये अर्मेनिया है, यहां बीच वाला जो रीजन है ना, ये भी यहां पर भी अर्मेनियंस रहते हैं ना। सवाल होता है अर्मेनिया यहां से कहां से इस रीजन में कैसे जाते हैं? तो यहां पे देखना, यहां पर भी एक कॉरिडोर है जिसको कहते हैं लाचिन कॉरिडोर, देख रहे हो। तो ये लाचिन कॉरिडोर से ये पास होकर अल्टीमेटली इस रीजन में जाते हैं, नागोर्नो काराबाख रीजन, काराबाख रीजन में, समझ रहे हो बात। और भी कॉम्प्लेक्सिटीज है, जैसे देखो ये अर्मेनिया है ना, अर्मेनिया के भीतर का ये जो कॉन्क्लेव देख रहे हो ये अजरबैजान का है, है ना। अच्छा, अजरबैजान के भीतर का ये कॉन्क्लेव देख रहे हो, ये अर्मेनिया का है। तो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज है, हद से ज्यादा इनका कॉम्प्लेक्सिटीज है, और इसीलिए ये न्यूज में भी था। एज सच उतना भीतर में आप जानिए मत। हाँ, आपको पता होना चाहिए अजरबैजान और अर्मेनिया में रिसेंटली एक वॉर हुआ था जिसमें अजरबैजान ने ये वाला रीजन देख रहे हो, ये वाला रीजन, इस रीजन को कब्जा लिया है, है ना, इस रीजन को। तो इसमें ऑफ कोर्स अजरबैजान की ही you know जीत हुई थी। तो ये सब जस्ट इस न्यूज़ में दिया हुआ है। डॉर्नियर एयरक्राफ्ट के बारे में न्यूज़ था क्योंकि इंडिया ने हैंड ओवर किया है कुछ डॉर्नियर एयरक्राफ्ट श्रीलंका को, इन स्पाइट ऑफ उस टाइप के सिचुएशंस जहाँ पे श्रीलंका एक बहुत ही you know difficult situation से गुजर रही है, तब भी इंडिया श्रीलंका का हेल्प कर रही है। डॉर्नियर 228 ये एक जनरल एयरक्राफ्ट है जिसके दो इंजन्स है, right, which is capable of carrying at least 19 passengers. In fact इसकी इतनी कैपेबिलिटीज है ना जो कि short take off and landing capabilities है, एस टी ओ एल, जिसको short take off landing capacity कहा जाता है, जिसमें शॉर्ट रनवेज में भी ये रन करके पटाख करके उड़ सकती है, समझ लो बात। डॉर्नियर 228 को मार्केट किया गया है, एज सच तो मार्केट किया जाता है as a general service aircraft, but इसके बहुत सारे मल्टी रोल्स है, पता है। इसको मिलिट्री ट्रांसपोर्ट के लिए भी यूज किया जाता है, ठीक है, कारगर कार्गो के ट्रांसफर के लिए भी एक रीजन से दूसरे रीजन में यूज किया जाता है। तो ये कुछ कुछ है, और भी स्पेशल कुछ कुछ मिशंस इसने ये कैरी आउट कर सकता है, जैसे maritime surveillance, border patrolling, medical evacuation, search and rescue, paradrop, है ना, इन्वायरमेंटल रिसर्च। तो ये वेरियस एस्पेक्ट्स डॉर्नियर एयरक्राफ्ट के द्वारा किया जा सकता है, जो कि अभी हम लोगों ने श्रीलंका को गिफ्ट किया है।
अब आ जाता है दोस्तों mcqs कुछ कुछ कल के पहले mcqs देख लेते हैं। सबसे पहला था पी वेटरन्स को रिलेटेड, दो स्टेटमेंट था, दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे बिल्कुल सही थे, तो yes C was the correct answer. Digi Yatra के रिलेटेड डी वाला ऑप्शन सही था, biometric enable facial recognition technology जो कि एयरपोर्ट में इस्तेमाल किया जाता है। और तीसरा नंबर क्वेश्चन जो था नैनो यूरिया के रिलेटेड, तीनों ये दोनों के दोनों स्टेट्स में यहाँ पर भी बिल्कुल सही थे, सो इसलिए यहाँ पर भी C will be the correct answer. तो करेक्ट सीक्वेंस जो हो जाएगा वो हो जाएगा C D C, C D C, C D C, C D C. तो आप सब लोगों ने सी डी सी ही मारा है, ठीक है। आज का क्वेश्चन बिल्कुल सबने सॉल्व करना है, ये मैं चाहता हूं। और अगर आपको ये इनिशिएटिव अच्छा लग रहा है then you can hit the thumbs up as well. बहुत मेहनत लगती है यार बनाने में चीजों को। Consider the following statement about Bal Aadhaar. ये इशू किया जाता है in blue colour to the children up to the age of 10 years. दूसरा है Bal Aadhaar works as a facilitator in availing several welfare benefits to the children. आपको बताना है इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, one only, two only, both one and two, या फिर neither one nor two. Next, fundamental duties. It has been derived from the constitution of which among the following countries? Germany, Ireland, Canada या फिर रशिया। नीचे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल लिखिएगा, will be waiting for your answer to come up. And guys, last but not the least, एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट आप सभी लोगों के लिए दैट Bhadra IAS का एक नया ब्रांच खुलने वाला है और ये नया ब्रांच Guwahati के भांगाघर रीजन में खुलेगा। तो आप लोगों में से ऐसे कोई अगर बच्चे हैं जो कि भांगाघर या फिर भांगाघर के आजू-बाजू रीजन में रहते हैं, then what they can do is like they can directly take admissions to our Bhangagarh center as well. बहुत ही कम सीट्स बची हुई हैं, Admissions वैसे अब ओपन है, और अगर आप इसमें से Admissions लेना चाहते हैं तो आप इन नंबर्स पे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं for any sort of information regarding the same. ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then, bye bye, take care and thank you for listening to the whole video. Thank you very much guys.